जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का अपने YouTube channel में स्वागत है। मैं Ajay Kushwaha आज आपके लिए SSC MTS की बढ़िया सी शिफ्ट की एक क्लास लेके आया हूं, जो आपको मैं पाँच मिनट के अंदर या थोड़ा सा आसपास समय में आपको कवर कराऊंगा। तो दोस्तों, पहला क्वेश्चन रहा, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 148 किस चीज़ से संबंधित है और एक स्वतंत्र कार्यालय का उपबंध व्यक्त करता है? तो दोस्तों, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, इसका सही उत्तर हो जाएगा। आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना है कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का कार्यकाल कितना होता है। तो दोस्तों, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं हम। अगस्त 2021 में श्रम एवं रोजगार मंत्रालय ने असंगठित श्रमिकों का राष्ट्रीय डेटाबेस बनाने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया? तो दोस्तों, ई श्रम पोर्टल लॉन्च किया है, तो जी आपको ध्यान रखना है, आगे भी आपसे पूछा जाएगा, इसलिए हमने ये क्वेश्चन आपको कराया। भारत में केंद्र और राज्य सरकारों की सभी प्राप्तियां और व्यय की संपरीक्षा करने की जिम्मेदारी निम्नलिखित में से किसकी होती है? तो दोस्तों, आपको यहाँ पर बता दूं, नियंत्रक एवं महापरीक्षा लेखक की होती है, सीएजी की होती है, कंप्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल की होती है, जो कि अभी आप पढ़ चुके हैं। 148 अनुच्छेद में इसका वर्णन है। तो I hope आपको ये चीज़ के लिए समझ में आ चुकी होगी। नेक्स्ट प्रश्न, माल की पर्याप्त आपूर्ति सुनिश्चित करने हेतु अलाउद्दीन खिलजी के अधीन किस अधिकारी के लिए व्यापारियों का रजिस्टर बनाना रखा आवश्यक था? तो दोस्तों, यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा सहाना ए मंडी। सहाना ए मंडी आपका हंड्रेड परसेंट राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, स्तंभों का मिलान करें। तो यहाँ पर आपको संस्था दी गई है, क्या चीज़ दोस्तों? संस्था। आपको किससे मिलान करना है? मुख्यालय से। कौन सी संस्था का कहाँ पर मुख्यालय है? तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं यहाँ पर कि आई सी ए आर, दोस्तों यहाँ पर लिखा आई सी ए आर मतलब केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान, central institute for and horticulture. तो यहाँ पर इसका जो आंसर हो जाएगा आई सी ए आर का वो बीकानेर, बीकानेर सही उत्तर होगा। आई सी ए आर नेक्स्ट जो है central institute of cotton research, इसका मुख्यालय नागपुर में है। मतलब आपको सामने सामने बिल्कुल सही उत्तर दिए गए हैं। अगर मैं राष्ट्रीय चावल अनुसंधान की बात करूं तो कटक है। यहाँ पर भारतीय बागवानी अनुसंधान संस्थान जो है बंगलुरु में है। तो यहाँ पर सामने सामने दिए गए हैं, इस चीज़ को आपको समझना है। तो आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। इस हिसाब से आपका जो आंसर बनेगा वो ऑप्शन तीसरा आपका बन जाएगा, पहले का पहला, दूसरे का दूसरा, तीसरे का तीसरा, चौथे का चौथा। इसी प्रकार हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और चीज़ को आपको समझना है अच्छे से।
आगे जो क्वेश्चन है वैश्विक तापमान को लेके है। तो वैश्विक तापमान मानव गतिविधियों मुख्य रूप से जीवाश्म ईंधन के जलने के कारण पूर्व औद्योगिक काल से देखी गई पृथ्वी की सतह का दीर्घकालिक तापमान है। बिल्कुल सही बात है दोस्तों, जो पृथ्वी के वायुमंडल में ऊष्मा अवशोषक या फिर ऊष्मा अवशोषण करने वाली ग्रीन हाउस प्रभाव गैस के स्तर को बढ़ाता है। हंड्रेड परसेंट राइट है वैश्विक तापमान संबंधित। अगला, वैश्विक तापमान जलवायु परिवर्तन का कारण बनती है, जो व्यापक बाढ़ और चरम मौसम के रूप में पृथ्वी पर जीवन के लिए गंभीर खतरा उत्पन्न करती है। बिल्कुल, तो यहाँ पर आपके दोनों के दोनों विकल्प सही हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, उस समूह की आपको पहचान करनी है जिसमें आने वाले पादप की शारीरिक संरचना स्पष्ट नहीं होती। इन पादपों को सामान्यतः शैवाल कहा जाता है और ये पौधे जो हैं मुख्य रूप से जलीय होते हैं। तो थैलोफाइटा जो हैं वो क्या होते हैं, जलीय होते हैं और इन्हें शैवाल भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नोबेल पुरस्कार विजेता ग्लेन टी सीबोर्ग के सम्मान में अमेरिकी शोधकर्ताओं द्वारा किस कृत्रिम तत्व को अस्थायी रूप से सीबोर्गियम नाम दिया गया? तो दोस्तों कृत्रिम तत्व को अस्थायी रूप से सीबोर्गियम नाम दिया गया, वो तत्व है 106, तत्व नंबर 106। तो I hope आपको ये चीज़ क्लियर हो गई। राष्ट्रीय जनगणना में भारत के भीतर डैश समूह की पहचान नहीं की जाती। तो दोस्तों निरीह जातियों की पहचान नहीं की जाती, निरीह जातियों की समूह की पहचान नहीं की जाती है। धार्मिक, अनुसूचित जाति, जनजाति, इनकी पहचान की जाती है। अगला प्रश्न, हाइड्रोजन आवर्त सारणी के किन दो समूह के गुणों से मेल खाता है? तो हाइड्रोजन जो है पहला समूह है और सत्रहवां समूह। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आवर्त सारणी के दो समूह में मेल खाता है हाइड्रोजन। ओके दोस्तों, अब हम चलेंगे अगले प्रश्न की ओर। भारत में दिवाला और शोधन अक्षमता संहिता 2016 के अनुसार कंपनियों को दिवाला समाधान की प्रक्रिया कितने दिनों में पूरी करनी होगी? तो दोस्तों यह प्रक्रिया जो है आपको एक सौ दस, एक सौ अस्सी दिन में पूरी करनी है, 180 डेज में आपको पूरी करनी है। यहाँ पर आपको सीधा एक शॉर्ट में मैं बता दूं कि पहला संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन उन्नीस सौ पंचानवे में आयोजित हुआ था। तो दोस्तों संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन पहला कब हुआ था? उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था, ये आपको याद रखना है। अगला दोस्तों आपको बता दूं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर भी स्तंभ आया है, इसकी मिलान करनी है। यहाँ पर आपको ऋतु दी गई है और भारतीय कैलेंडर के हिसाब से यहाँ पर महीना। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर तो वर्षा ऋतु जो है वो कब होती है, ये भी आपको ध्यान रखना है। जैसे कि बसंत ऋतु, बसंत ऋतु चैत और बैसाख का महीना होता है। ग्रीष्म मतलब गर्मी, तो गर्मी कब होती है? ज्येष्ठ और आषाढ़ में। वर्षा की बात करें तो वर्षा जो होती है मित्रों वो श्रावण और भाद्र में। श्रावण मतलब सावन के महीने में और भादों के महीने में। शरद जो है अश्विन और कार्तिक। शरद कब पड़ती है? दिवाली के टाइम पर। तो आपको ये बात समझ में आ गई होगी। शरद पूर्णिमा का भी आपने नाम सुना होगा, इजी था। 1935 में निम्नलिखित में से किसने शैवाल की संरचना और उनके प्रजनन तंत्र की व्याख्या की थी? तो दोस्तों यहाँ पर F E Fritsch, F E Fritsch ने यहाँ पर शैवाल की संरचना और प्रजनन की व्याख्या की थी 1935 में। अगला प्रश्न, एक समान त्वरण के बारे में कौन सा कथन सत्य है? तो मुक्त रूप से गिरने वाली वस्तु एक समान त्वरण का उदाहरण है, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। एक समान त्वरण के बारे में जो सही तथ्य होगा, मुक्त मतलब फ्री रूप से गिरने वाली एक वस्तु एक समान त्वरण का सबसे बेस्ट उदाहरण होगा। निम्नलिखित में से 1915 के अधिवेशन के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों S P Sinha. S P Sinha मतलब सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी के 1915 के अधिवेशन के अध्यक्ष थे। अगला, प्रेरित धारा उच्चतम होती है जब कुंडली की गति की दिशा चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत हो। दोस्तों प्रेरित धारा जो है उत्तम कब होती है? जब कुंडली की गति की दिशा चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत हो। तो I hope आपको ये क्लियर हो रहा होगा। तो दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। प्लेटी हेमिथीज में पाई जाने वाली एक विशेष उत्सर्जी कोशिका कौन सी है जो किडनी की तरह काम करती है तथा निस्यंदन के माध्यम से अपशिष्ट पदार्थ को हटाती है? तो दोस्तों इसका नाम है फ्लेम कोशिका। ऑप्शन तीसरा आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको फिर से एक सूची वाला क्वेश्चन आया है। सूची वन में आपको टीम दी गई है और सूची दो में पदक दिए गए हैं। तो आपको ध्यान रखना है दोस्तों, सर्वश्रेष्ठ टीम जो है पूरे खेलों में सर्वाधिक स्वर्ण पदक, तो पहले का दूसरा किस किसमें मैच कर रहा है? इन दोनों में कर रहा है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, लास्ट वाला देख लो। कर्नाटक जो है, कर्नाटक पदक तालिका में चौथा स्थान पर रही है स्वर्ण पदों की संख्या के आधार पर। तो आपका जो सही उत्तर हो जाएगा वो चौथा उत्तर हो जाएगा, चौथा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा फ्रेंड्स। तो दोस्तों आपको यहाँ तक बढ़िया से समझ में आया होगा। तो आप चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मैं आपके लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और जो भी बन सकते हैं वो क्वेश्चन मैं आपको बता देता हूँ साथ में, और जो शिफ्ट में जो चल रहे हैं वो आपको मैं करा ही रहा हूँ। तो दोस्तों आज की क्लास को यहीं तक रखते हैं। वंदे मातरम, जय हिंद।